भारत में मिले कोरोना वायरस वैरिएंट की पुष्टि विश्व के दर्जनों देशों में भी हुई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस बात की जानकारी बुधवार को दी। स्वास्थ्य एजेंसी का मानना है कि भारत में तेजी से बढ़ते संक्रमण के मामले के पीछे B point one point six one seven variant जिम्मेदार है। खास बात यह है कि भारत के अलावा ब्रिटेन में इस वेरिएंट के सबसे ज़्यादा मरीज मिले हैं। भारत में बीती मार्च के बाद से ही संक्रमण के मामलों का ग्राफ तेजी से ऊपर जाने लगा था। WHO ने कहा कि कोविड नाइन्टीन का B point one point six one seven variant WHO के सभी छह क्षेत्रों में चवालीस देशों से एक ओपन एक्सेस डेटाबेस में अपलोड हुए 4500 से ज़्यादा सैंपल्स में पाया गया। भारत में पहली बार ये वेरिएंट बीते अक्टूबर में मिला था। महामारी पर साप्ताहिक अपडेट में WHO ने कहा कि पांच अतिरिक्त देशों में भी मामलों की रिपोर्ट मिली है। इस हफ्ते की शुरुआत में संस्था ने इस वेरिएंट को वेरिएंट ऑफ कंसर्न बताया था। स्टडी में ये देखा गया है कि पहले की तुलना में आसानी से ये वेरिएंट फैल रहा है। कुछ मामले में ये भी देखा गया है कि ये वैक्सीन द्वारा प्रदान की जाने वाली सुरक्षा से भी बचने में सक्षम रहा है। अध्ययन में पाया गया था कि ये वेरिएंट न सिर्फ तेज़ी से फैल रहा है बल्कि ये बच्चों को भी अपनी चपेट में ले रहा है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ट्रिपल म्यूटेंट में शरीर में कोरोना वायरस के खिलाफ प्राकृतिक रूप से पैदा होने वाली प्रतिरक्षा प्रणाली को चकमा देने में कुछ न कुछ क्षमता जरूर होगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.